जय हिंद दोस्तों, आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी निकल के सामने आ रही है। SSC GD की 2025 की भी नई वैकेंसी आने वाली है। हाँ मेरे भाई, मैं झूठ नहीं बोल रहा, एसएससी के कैलेंडर में ऑफिशियली डेट मेंशन कर दिया गया है। SSC GD की नई वैकेंसी आ रही है और इसके बारे में आप ये एसएससी के कैलेंडर देख सकते हैं। इसमें दोस्तों साफ-साफ लिखा गया है कि दोस्तों जो आपके SSC GD की नई वैकेंसी रहने वाली है 2025 की, उसका फॉर्म अप्लाई 27 अगस्त 2024 को होगा और उसका जो लास्ट डेट रहने वाला है 27 सितंबर 2024 उसका लास्ट डेट रहेगा। और उसका जो एग्जाम होने वाला है वो आपके दिसंबर 2024 से लेके जनवरी 2025 के भीतर आपके एग्जाम होने वाले हैं 2025 वाले भर्ती का। ये वो ऐसा नहीं कि ये वाली भर्ती को पोस्टपोन किया गया, नहीं मेरे भाई, और एक नई भर्ती आ रही है, मतलब 2025 की नई भर्ती का भी नोटिफिकेशन के बारे में ए टू जेड सारी जानकारी दे दी गई है। और इस बीच जो नई वैकेंसी आने वाली 2025 की, उसमें पोस्टों की संख्या लगभग आपके अप्रॉक्स जो वैकेंसी रहेगी वो कितनी रहेगी, तो मेरे भाई वो आपको 25,000 से लेकर 30,000 वैकेंसी देखने को मिल जाएगी 2025 वाली भर्ती में। और अब की बार जो 2024 की भर्ती आ रही है, जिसका फॉर्म अपने नवंबर 24 तारीख से स्टार्ट है, इसमें पोस्टों की संख्या कितनी रहेगी, तो अप्रॉक्स भाई बहुत यूट्यूबर आपको बोलेंगे 84,000 वैकेंसी आएगी, बट इतनी वैकेंसी नहीं आएगी। मेरे ख्याल से जो आपकी अप्रॉक्स वैकेंसी आने वाली है वो 35,000 अप्रॉक्स आपकी वैकेंसी रहेगी। स्टार्टिंग में हो सकता है 25,000 से लेकर 26,000 वैकेंसी निकाला जाए, बाद में वैकेंसी को बढ़ा के 35,000 प्लस वैकेंसी कर दिया जाए, क्योंकि दो दो वैकेंसी आ रही है, 2025 की भी एक वैकेंसी है और दोस्तों 2024 की भी एक वैकेंसी रहने वाली है। तो दोनों वैकेंसी में जितने भी वैकेंसी रहेगी उसको आधा आधा बांटा जाएगा। और अभी सर पे इलेक्शन है, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास फुल ऑफ प्रेशर है, इसीलिए नई नई वैकेंसी निकाली जा रही है। तो अब ये मौका जो है ना आपके पास बिल्कुल गोल्डन चांस है मेरे भाई, इस गोल्डन चांस को हाथ से जाने नहीं देना है, ठीक है ना। तो अब दोस्तों नया एसएससी कैलेंडर भी आ चुका है और एक नई भर्ती, मतलब सोचो रेगुलर भर्ती निकाली जा रही है। तो अब नहीं लोगे तो नौकरी कब लोगे मेरे भाई। और देखो 2025 वाली भर्ती होगी, इसमें एज इलेक्शन का कोई भी चांसेस नहीं होगा, 18 से 23 साल की उम्र है तो ही आप फॉर्म अप्लाई कर पाओगे। लेकिन 2024 वाली भर्ती में हो सकता है इलेक्शन भी देखने को मिले। तो इस वाली भर्ती में भाई पूरा जान लगा दो या फिर जान दो कि थ्योरी में काम करना है। और पूरा भाई अप्रॉक्स बहुत बच्चों के लिए खुशखबरी है, ऐसा बात नहीं है। अगर वैकेंसी रेगुलर तौर पे निकाली जा रही है तो जिन बच्चों का आपकी बार एज नहीं हो पाएगा, इसमें भाई एज कम है, अगली बार वाली भर्ती में वो एज उनका हो जाएगा, तो उस टाइम भी वो लोग आराम से फॉर्म अप्लाई कर पाएंगे। तो 2024 में 35,000 प्लस और दोस्तों 2025 में 30,000 प्लस वैकेंसी आएगी SSC GD की। तो बहुत बड़ी खुशखबरी आप सबके लिए। ऑफिशियली भाई नोटिस जारी करके ऐसे ने बता दिया भाई, बहुत ही बड़ी बात है। मेरे को लग नहीं रहा था कि 2025 में वैकेंसी आएगी, बट चमत्कार हो गया, सेंट्रल गवर्नमेंट ने भाई वैकेंसी निकाल दी। तो अब जो 2024 वाले बच्चे हैं तैयार हो जाओ, आपका भी जो फॉर्म अप्लाई स्टार्ट हो रहा है 24 नवंबर 2023 से ही फॉर्म अप्लाई स्टार्ट हो रहा है। तो ये अपॉर्चुनिटी को आपको हाथ से नहीं जाने देना है। और एग्जाम 20 फरवरी से स्टार्ट हो रहा है, जो इसका लास्ट रहेगा वो मार्च में इसके लास्ट डेट रहने वाले हैं। अप्रोक्स लिए देखिए मात्र 3 महीना का टाइम 2024 वालों के एग्जाम के लिए। तो इसके लिए मेरे भाई पूरा मेहनत करना है। बहुत बच्चे बोल रहे हैं सौरभ भाई हमें क्वेश्चन में नंबर ही नहीं बढ़ रहा, जो 35 नंबर आ रहा है, 40 नंबर आ रहा है, भाई पूरा सब कुछ मिला भी दे तो क्वेश्चन अप्रोक्स 80 नंबर आ रहा है, इससे ज्यादा तो जा ही नहीं रहा। तो मेरे भाई आपको मेन चीज चीज करना है, वो करना है प्रैक्टिस। आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो ना, इसलिए आपका नंबर नहीं बढ़ रहा।
तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना चाहिए, तो जिन बच्चों भी भाई ऐसे हैं जिनको नंबर नहीं बढ़ रहा है, जैसे जीके हो गए, जीके मात्र 10 नंबर आ रहे हैं, 10 नंबर आ ही नहीं रहे, मैथ तो हो ही नहीं रहा। तो देखिए आप ऑनलाइन भले पढ़ते हो कितने भी टीचर से, लेकिन उसको प्रैक्टिस करना सबसे ज्यादा जरूरी है। जब तक आप प्रैक्टिस करोगे तो ही तो आपका नंबर बढ़ेगा। तो दोस्तों ऑनलाइन आप किसी भी टीचर से पढ़ो उससे कोई मतलब नहीं, किसी प्रैक्टिस करो, जो भी चीज पढ़ो उसे प्रैक्टिस करो। प्रैक्टिस करने के लिए आप प्रीवियस ईयर का सॉल्व पेपर जरूर यूज करना। इससे क्या होता है, प्रीवियस में जिस टाइप के क्वेश्चन आए उसका पैटर्न हमें पता चलता है। जब पैटर्न पता चलता है ना तो एग्जाम देने में आसानी होती है। और जब प्रीवियस ईयर पे फोकस करोगे ना तो जितना भी क्वेश्चन होता है SSC GD का, देखिएगा प्रीवियस ईयर के ही क्वेश्चन ज्यादातर आपको रिपीटेड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, उसी टाइप के क्वेश्चन होंगे। तो इसलिए प्रीवियस ईयर पे ज्यादा फोकस करना है। और इसके लिए प्रीवियस ईयर का कौन सा सॉल्व पेपर आपके लिए अच्छा रहेगा, तो आप किरण पब्लिकेशन का ये सॉल्व पेपर लगा सकते हो। ये चारों जो सॉल्व पेपर है, ठीक है, मैथ हो गया, रीजनिंग हो गया, सामान्य ज्ञान हो गया, या दोस्तों आपके हिंदी हिंदी के बुक हो गए, ये जितना भी है ये सब प्रीवियस ईयर का सॉल्व पेपर है। पूरा दोस्तों क्वेश्चन टाइप वाइज डाला हुआ है। तो ये जितने भी बुक है ना, ये चारों बुक आपके सिस्टम में पूरी पूरी मदद कर देंगे। क्योंकि जब आप प्रीवियस ईयर पे फोकस करोगे तभी दोस्तों आपका सिलेक्शन हो पाएगा, क्योंकि आप, आप लेवल पता चलेगा आप कितना नंबर आ रहा है। जैसे आपने मैथ कहीं पढ़ लिया, फिर आपने दोस्तों मैथ का प्रैक्टिस किया, तो आपको अपना लेवल पता चलेगा कि मैथ में मेरा इतना नंबर आ रहा है। जैसे सोच लो मैथ आपका टोटल जो आएगा 20 नंबर का क्वेश्चन आएगा, नंबर आपके 40 रहने वाले। तो इसके लिए दोस्तों आप जब प्रैक्टिस करोगे तो आप देखोगे कि मेरा 10 नंबर का ही मैं मैथ कर पा रहा हूँ, भाई 10 नंबर कर ही नहीं पा रहा, तो कौन से टॉपिक में मेरा प्रॉब्लम हो रहा है, परसेंटेज में प्रॉब्लम हो रहा है, नंबर सिस्टम में प्रॉब्लम हो रहा है, एलसीएम में प्रॉब्लम हो रहा है, ट्रेन के प्रॉब्लम में प्रॉब्लम, कहां पे मेरा प्रॉब्लम है। मेन जब आप उस प्रॉब्लम को फोकस करना शुरू करो और उस प्रॉब्लम को पर्टिकुलर बार बार प्रैक्टिस करोगे तभी दोस्तों आपको और आसानी होगी और नंबर बहुत और ज्यादा आएंगे। जिन बच्चों का मैं बोल रहा हूँ ना मैथ में 5 नंबर नहीं आ रहा, उनका मैथ में भाई 40 नंबर आना शुरू हो जाएगा। लेकिन मेन चीज है आपको अपने प्रॉब्लम को समझना पड़ेगा, कौन सा टॉपिक हमें समझ में नहीं आ रहा, उस टॉपिक पे ज्यादा ध्यान दो और क्यों नहीं होगा, आराम सिलेक्शन होगा। तो भाई तैयार हो जाओ मेरे कमांडो लोग, 2025 में भी SSC GD की नई वैकेंसी आ रही है। और भाई मेरे जितने भी यहाँ पे सब्सक्राइबर लोग हैं, मेरे को पता है कि आप सबका खून बहुत गर्म है, मतलब पूरा मरने और मारने को तैयार रहते हो मेरे भाई। पूरा असम राइफल से लेके बीएसएफ, सीआरपीएफ पूरा हिला देना आपकी बार। एक एक बच्चे के बदन पे मुझे वर्दी चाहिए बस, और कुछ नहीं पता। तो नई वैकेंसी आ रही है, फॉर्म अप्लाई कब से स्टार्ट हो रहे हैं? 27 अगस्त 2024 से इसके फॉर्म अप्लाई स्टार्ट हो रहे हैं 2025 वाली वैकेंसी का, और लास्ट डेट 27 सितंबर 2024 रहने वाला है। उसका जो एग्जाम होगा दिसंबर 2024 से लेके जनवरी 2025 के बीच में इसके एग्जाम को सल्टा दिया जाएगा और 30,000 अप्रॉक्स आपकी वैकेंसी रहेगी, मतलब टोटल पोस्ट रहेगी। तो भाई पूरा तैयार हो जाओ 2025 वाले बच्चे और अब की बार 2024 वाले बच्चे। आपको ज्यादा बोला हूं, 25 में तो आएगी, अभी टाइम है एक साल का, अभी जो 24 में आ रही है इस पे ज्यादा फोकस करो। 24 में फॉर्म अप्लाई स्टार्ट है, जान लगा दो या फिर जाने दो। जय हिंद जय भारत, जितना रगड़ा उतना तक तगड़ा। जय हिंद जय भारत, लव you मेरे सारे भाई को। और बस इस बार अगर सिलेक्शन नहीं हुआ ना तो इसकी गलती आपकी है, मुझे नहीं पता कैसे क्या करना है, लेकिन पढ़ना है, आठ घंटे पढ़ना है, चीज जान लगा के, सिलेक्शन कंफर्म होगा, किसी का बाप तुम्हारा सिलेक्शन नहीं रोक सकता। लेकिन आप बस अपने आप से आपको लड़ना पड़ेगा, अपना प्रॉब्लम समझना पड़ेगा, ऐसा कौन सा चीज जो मुझे हो नहीं रहा। बार बार प्रैक्टिस करो। जब आदमी बार बार प्रैक्टिस करता है ना, साला दशरथ मांझी जैसा एक लौता आदमी पूरा पहाड़ काट दिया एक आदमी ने, तुमसे एक मैथ का प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा। साला अपने आप के अंदर देखो, तुम एक वॉरियर हो, क्या नहीं होगा, मैथ भी होगा, रीजनिंग भी होगा, जीके भी होगा, जीएस भी होगा। बस अपने सपने अपने गोल के प्रति थोड़ा सा पागलपन लाओ, कंफर्म सिलेक्शन होगा। जय हिंद, जय भारत, लव यू मेरे साहब भाई को, बोलो भारत माता की जय, वंदे मातरम।